Hello guys, welcome to our YouTube channel. My name is Surbhi Srivastav and I am representing True Trial. So guys, today I am here to talk about inter-religion marriage. अंतरधार्मिक विवाह के संबंध में मैं आज आपसे बात करूंगी और इससे संबंधित एक केस कंट्रोवर्सी में है जो कि Nusrat Jahan और Nikhil Jain की शादी से संबंधित केस है। आज इसके बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगी। सो गाइस, इस केस से संबंधित इशू के बारे में बात करेंगे हम लोग। तो ये मामला Nusrat Jahan और Nikhil Jain की शादी को लेकर कंट्रोवर्सी में आया। इसके पूरे मामले को जानने से पहले मैं आपको Nusrat Jahan और Nikhil Jain के बैकग्राउंड के बारे में बताती हूँ। तो Nusrat Jahan का जन्म Kolkata, पश्चिम बंगाल के एक बंगाली मुस्लिम परिवार में मोहम्मद शाहजहां और सुषमा खातून के यहाँ 8 जनवरी 1990 को हुआ था। इन्होंने अपनी primary education Our Lady Queen of the Mission School Kolkata से कंप्लीट की थी। इसके बाद इन्होंने सेकेंडरी एजुकेशन भवानीपुर कॉलेज Kolkata से कंप्लीट की थी और इन्होंने स्नातक वाणिज्य ऑनर्स डिग्री प्राप्त की है। अगर इनकी शादीशुदा ज़िंदगी की बात की जाए तो इन्होंने 19 जून 2019 को तुर्की में एक बिजनेसमैन Nikhil Jain से शादी कर ली थी। और अब इनकी मैं फिल्मी करियर की बात करूं तो फिल्मी करियर की शुरुआत इन्होंने राज चक्रवर्ती की सोरतू फिल्म से की थी और असुर, खिलाड़ी जैसी कई अन्य फिल्मों में भी इन्होंने काम किया है। उनके राजनीतिक करियर की बात की जाए तो इन्होंने अपना राजनीतिक करियर 2019 में शुरू किया था, जब उन्होंने तृणमूल कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में बसीरहाट से चुनाव लड़ा। नवनिर्वाचित सांसद मिमी चक्रवर्ती और Nusrat Jahan ने पहले ही दिन सांसद के सामने तस्वीरें पोस्ट कर सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया। लोगों ने उन्हें अनुचित कपड़ों के लिए ट्रोल भी किया। अब Nikhil Jain के बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो इनका जन्म 9 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी को Kolkata के एक बिजनेस फैमिली में हुआ था। ये बंगाल के एक पारंपरिक परिवार से बिलोंग करते हैं। इनके पिता का नाम मोहन जैन और माता का नाम शकुंतला जैन है। इनकी schooling MP Birla foundation higher secondary school से Kolkata से कंप्लीट किया इन्होंने और higher education university of Warwick London से कंप्लीट किया और इन्होंने बीएससी मैनेजमेंट की पढ़ाई भी की है। अब मैं आपको इसके मेन इशू के बारे में बताती हूँ जिस वजह से ये विवाद चर्चा में आया। तो Nusrat Jahan और Nikhil Jain के रिलेशन पर कुछ क्वेश्चंस उठ रहे हैं, क्योंकि पहले तो ये अपनी शादी को लेकर 2019 में बहुत ही लोकप्रिय हुए थे और अक्सर ये कहीं दुर्गा पंडाल और पूजा पाठ में स्पॉट किए जाते थे, लेकिन अभी ये लोग अपनी शादी को लेकर ही चर्चा में हैं। हालांकि Nusrat तो 2019 में ही चुनाव लड़कर जब एक नई सांसद के रूप में आई थी तो वो काफ़ी हाईलाइट में थी, लेकिन अब ये विवादों से घिर गई हैं क्योंकि जिस शादी से वो चर्चा में आई थी उसी शादी को ये अमान्य कह रही हैं। और अपनी शादी से संबंधित इन्होंने कुछ statement भी जारी किया और स्टे, उस statement में इन्होंने कहा कि विदेशी भूमि पर होने के कारण, मतलब तुर्की तुर्की में विवाह होने के कारण, तुर्की विवाह विनियम के अनुसार जो इनकी शादी थी वो invalid थी। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि क्योंकि ये इंटर रिलीजन Marriage थी, अगर इसे India के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये Special Marriage Act के तहत आता है और इसे Special Marriage Act के तहत इसका सत्यापन नहीं किया गया था, इसीलिए ये विवाह वैध नहीं है, ये विवाह अवैध माना जाएगा। अदालत के अनुसार यह विवाह विवाह नहीं है बल्कि यह एक लिव इन रिलेशनशिप है। उन्होंने ये भी कहा इस प्रकार तलाक का सवाल ही नहीं उठता है। और उन्होंने ये भी कहा कि उनका और Nikhil Jain का अलगाव कब का हो चुका था, लेकिन वो इस बारे में बात ही नहीं करना चाहती क्योंकि ये इनकी पर्सनल लाइफ का सवाल है, वो अपनी चीज़ें पर्सनल ही रखना चाहती हैं, इसके बारे में वो पब्लिसिटी नहीं करना चाहती हैं। उन्होंने अपने बयान में ये भी कहा कि वो अपने परिवार और अपनी बहन की शिक्षा का खर्च खुद उठाती हैं। उन्होंने अपने पति के बैंक अकाउंट और गैर कानूनी तरीके से पैसे निकालने का आरोप भी लगाया। उन्होंने कहा, उनका एक statement जारी हुआ था, उन्होंने कहा कि पहले मेरे परिवार के अकाउंट्स की जानकारी उन्हें रिक्वेस्ट पर दी, दी गई थी और हमें किसी को भी नहीं मालूम था कि वो बैंक का ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। वो मेरी जानकारी और इजाज़त के बिना बैंक अकाउंट से फंड्स मिसहैंडल कर रहे हैं। मैं बैंक से निपट रही हूँ और इसका मैं प्रूफ भी आप सबको दूंगी। इसका मैंने कानूनी तरीके से कार्यवाही भी कराई है। Nusrat ने आरोप लगाया कि उनके पति के परिवार ने उनका सामान और ज्वेलरी भी उनके गैर कानूनी तरीके से अपने पास रख लिया है। Nusrat के statement जारी करने के बाद उनके पति ने भी statement जारी किया और वो statement उन्होंने नौ पॉइंट्स में दिए। तो उन्होंने कहा कि Nusrat के आरोपों से मैं बेहद दुखी हूँ। Nikhil कहते हैं, मेरी शादीशुदा ज़िंदगी को लेकर मेरे और मेरे परिवार के ऊपर जिस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं, मैं उनसे बेहद दुखी हूँ। ऐसे में मैं कुछ तथ्यों का खुलासा करने पर मजबूर हूँ। मैंने प्यार में आकर Nusrat Jahan को शादी के लिए प्रपोज किया था, जिसे राजी खुशी स्वीकार उसने किया। हमने जून 2019 में बोडरम तुर्की में डेस्टिनेशन वेडिंग की, जिसके बाद Kolkata में रिसेप्शन पार्टी भी रखी गई और मैंने पूरी ईमानदारी से अपना सब कुछ उसे दे दिया। हम पति पत्नी की तरह साथ रह रहे थे। समाज में एक मैरिड कपल के तौर पर एक दूसरे का परिचय दिया। मैंने एक जिम्मेदारी की तरह पति की पूरी ईमानदारी से सारा अपना कर्तव्य निभाया, सारे संसाधन Nusrat को सौंप दिए। परिवार, दोस्त, हमारे सभी करीबी यह जानते हैं कि मैंने उसके लिए क्या-क्या किया। मैंने उसे कभी किसी शर्त के पूरा समर्थन किया, इसके कोई इसे कोई चैलेंज नहीं कर सकता है। लेकिन कुछ समय बाद हमारी शादीशुदा ज़िंदगी का जो रवैया था वो बदल गया था। तो अगस्त 2020 में एक फिल्म की शूटिंग के दौरान से ही मेरी पत्नी का व्यवहार, मतलब Nusrat का व्यवहार मेरे प्रति बदलने लगा। इसका क्या कारण है ये Nusrat ही बेहतर बता सकेंगी।
और उन्होंने ये भी कहा कि जब हम साथ रहते थे तो मैंने कई बार हमारे शादी को लेकर रजिस्टर्ड कराने की बात मैंने Nusrat से की, पर Nusrat ने हमेशा इनकार कर दिया। और उन्होंने अगली बात ये भी कही कि साल 2020 के 5 नवंबर को वह अपना बैग और सभी कीमती सामान, कागजात और दस्तावेज के साथ मेरा फ्लैट छोड़कर अपने बालीगंज वाले फ्लैट में शिफ्ट हो गई। उसके बाद हम कभी एक पति पत्नी की तरह साथ नहीं रहे। उसकी कुछ पर्सनल चीज़ें और कुछ कागजात छूट गए थे जो मैंने बाद में उसे भिजवा दिए, ऐसा Nusrat Jahan के पति का कहना था। और उन्होंने और भी statement जारी किए जिसमें उन्होंने कहा कि मैंने कई मीडिया रिपोर्ट्स में उसकी आउटिंग को लेकर खबरें दी, मुझे ऐसा लगा कि मुझे धोखा दिया है उसने, मेरा दिल टूट गया। मैं आखिरकार मैंने 8 मार्च को 2021 को बाध्य होकर अलीपुर जजेस की कोर्ट में इस शादी को रद्द करने के लिए सिविल सूट दायर किया। हमारी शादी को रद्द करने का मामला कोर्ट में पेंडिंग है, इसलिए मुझे हमारी पर्सनल लाइफ के बारे में बयान देने से मना किया गया। आज भी मैं इस कारण कई निजी खुलासे नहीं कर सकता, लेकिन उसके बयान के बाद मुझे मजबूरी में ये तथ्य सामने रखना पड़ा। और Nikhil ने यह भी बताया कि शादी के बाद Nusrat को होम लोन पर लगने वाले भारी ब्याज से बचाने के लिए मैंने यह सोचते हुए अपने फैमिली अकाउंट से कुछ पैसे उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र किए थे कि वह समय के साथ इंस्टॉलमेंट में यह पैसे लौटा देगी। उसके अकाउंट से जो भी पैसे मेरी फैमिली के अकाउंट में ट्रांसफ़र हुए हैं वह उसी के कर्ज का भुगतान है जो मैंने अच्छी नीयत से उसे दिए थे। अभी इसमें बहुत पैसा बकाया है। जो भी आरोप वो लगा रही है वह अपमानजनक है और बेबुनियाद है, इसमें जरा भी सच्चाई नहीं है। इस बारे में मैं किसी सबूत ढूंढने की ज़रूरत मुझे नहीं है, क्योंकि बैंक statement और क्रेडिट कार्ड statement के तौर पर सारे सबूत पहले से मौजूद हैं। मेरी फैमिली ने दोनों बाहें खोलकर उसे बेटी के रूप में स्वीकार किया था, पता नहीं था कि ये दिन भी देखना पड़ेगा। और Nikhil का लास्ट और नाइन्थ जो बयान था वो था कि अपने बयान के आखिर में Nikhil ने ये भी कहा कि मौजूदा हालत में मैं मीडिया से दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि यह मेरी पर्सनल लाइफ है, इसे कोई कानूनी केस लेकर कोई भी बयानबाजी ना करे। ये Nusrat Jahan और Nikhil Jain का statement रहा। तो Nusrat Jahan अब अपने statement को लेकर विवादों में घिरी हैं, तो उन ट्रोलर्स और उनके फ़ैन उनसे कुछ प्रश्न पूछ रहे हैं। तो वो प्रश्न है कि क्या लिव इन रिलेशनशिप आपको सिंदूर लगाने की इजाज़त देता है? चूड़ा पहनने, लिव इन पार्टनर का नाम पति के रूप में इस्तेमाल करने, हिंदू पोशाक पहनने, मंगलसूत्र लगाने के लिए नहीं कहता है। वह खुद को Nikhil Jain की हिंदू दुल्हन के रूप में क्यों पेश कर रही हैं? क्योंकि Nusrat Jahan का मानना है कि ये शादी invalid है। उन्होंने कहा है कि हम लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे, इसे आप वैलिड शादी नहीं कहेंगे, लेकिन Nikhil इसे लीगल शादी मान रहे हैं। और इन सब के बीच एक वीडियो भी वायरल हुआ है, वो वीडियो मैं आपको दिखाती हूँ। इस वीडियो में आप Nusrat के इंट्रोडक्शन पर गौर कीजिएगा और उन्होंने क्या अटायर पहन रखी थी आप उस पर भी ध्यान दीजिएगा। तो मैं वीडियो आपको दिखाती हूँ।
नमस्कार।
আমি Nusrat Jahan রুহি জৈন লোকসভার সদস্য নির্বাচিত হইয়া।
ये वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। ये वीडियो साल 2019 का है, जब Nusrat पहली बार लोकसभा में सांसद के रूप में आई थी और इसमें आपने इनका इंट्रोडक्शन देखा। इन्होंने जो है अपने नाम के आगे मतलब Nusrat Jahan रूही जैन, इनमें अपने पति Nikhil Jain का सरनेम ऐड किया है। अगर वो कहती हैं ये शादी अमान्य है, invalid है, तो वो अपने नाम के आगे Nikhil का सरनेम क्यों जोड़ रही हैं, ये क्वेश्चन मार्क हो रहा है इस पर। और उन्होंने जो अटायर पहन रखी थी, मतलब जो उनका पोशाक था वो हिंदू रीति रिवाज के तहत था, फिर भी वो इस चीज़ को मानने से इनकार करती हैं कि वो Nikhil Jain के साथ उन्होंने शादी की थी या वो किसी बंधन में है। इन सब के बीच अमित मालवीय, जो कि बीजेपी के सांसद हैं, उन्होंने अपने ट्वीट के माध्यम से एक सवाल पूछा, क्या Nusrat Jahan ने संसद में सबके सामने झूठ बोला? उन्होंने ये भी कहा कि वो Nusrat Jahan की पर्सनल लाइफ है, वो उसे रिवील करें या ना करें वो उनके ऊपर है, लेकिन भरी संसद में सबके सामने उन्होंने ये बोला कि आमी Nusrat Jahan रूही जैन, मतलब मैं Nusrat Jahan रूही जैन। उन्होंने अपने पति का नाम अपने साथ जोड़ा, तो क्या उन्होंने भरी संसद में झूठ बोला? ये बहुत बड़ा प्रश्न उठता है। और कुछ ऐसी डिटेल भी सामने आई हैं जिस पर अमित मालवीय ने जो सवाल किए थे उस सवालों का दम लग रहा है। अगर हम बात करें कि India में जितने भी सांसद हैं उन सभी सांसद की जो डिटेल्स होती है वो ऑन रिकॉर्ड होती है, मतलब उन सभी सांसद की डिटेल लोकसभा की वेबसाइट या राज्यसभा की वेबसाइट, जिस भी सभा से वो बिलोंग करते हैं, उनकी वेबसाइट पर अवेलेबल होती है। वो सारी जानकारी सही होती है, मतलब इसमें जो भी जानकारी दी जाती है माता पिता के नाम से संबंधित या अपने नाम से संबंधित या पति के नाम से संबंधित, सारी जानकारी सही दी जाती है। अगर उस जानकारी के मुताबिक हम लोकसभा की वेबसाइट पर डिटेल देखते हैं तो आप देख सकते हैं उसमें लिखा है इनके हस्बैंड का नाम Nikhil Jain दिखाया जा रहा है और मैरिटल स्टेटस की बात करें तो उसमें मैरिड लिखा है और इनकी मैरिज डेट की बात करें तो वो 19 जून 2019 दिखाया जा रहा है। जो भी ये डिटेल पड़ी है वो डिटेल सही है, लेकिन फिर भी Nusrat Jahan जैन कह रही हैं कि ये विवाह जो है वो अमान्य विवाह है, अवैध विवाह है। तो इस पर बहुत बड़ा प्रश्न उठ रहा है। इसी बीच ये बात भी सामने आ रही है कि जो Nusrat Jahan है वो छः महीने के प्रेगनेंसी पीरियड में चल रही हैं और इस पर एक नाम और सामने आया है वो जो कि यश दास गुप्ता का है, जो पश्चिम बंगाल में बहुत जाने माने फिल्म इंडस्ट्रियल रहे हैं, मतलब बहुत जाना माना उनका फिल्म इंडस्ट्री में चेहरा रहा है। इसी साल यश दास गुप्ता पश्चिम बंगाल से विधानसभा से चुनाव लड़ रहे हैं बीजेपी से, और उन्होंने चुनाव लड़ा लेकिन वो हार गए। तो इनके अफेयर की खबर चर्चा में चल रही है। तो ये रहा पूरा मामला। इस पर Nusrat Jahan जैन के गर्भवती होने पर Nikhil से प्रश्न भी पूछे गए तो उन्होंने कहा कि मैं लंबे अरसे से Nusrat के साथ नहीं हूँ, तो मुझे इस मामले के बारे में कोई जानकारी नहीं है। इसी के साथ एक फ़ोटो और वायरल हो रही है जो Nikhil और Nusrat Jahan के रिसेप्शन की है, उसमें बंगाल के सीएम ममता बनर्जी भी शामिल हैं। तो क्या ये प्रश्न बनता है कि क्या Mamata Banerjee live in relationship के फंक्शन को अटेंड करी थी?
तो इस विवाद के संबंध में मैंने आपको पूरी जानकारी दी। अब मैं आपको बताती हूँ कि Nikhil Jain और Nusrat Jahan ने जो विवाह किया था वो विवाह किसके मुताबिक था। मतलब उन्होंने हर धर्म के मुताबिक विवाह किया था, हिंदू धर्म के सारे रीति रिवाजों को भी माना था, मतलब मेहंदी फंक्शन के उनके, उनके कुछ फोटोज भी वायरल हुई हैं, तो कई धर्मों से उन्होंने शादी भी की थी। लेकिन वो कह रही हैं कि उनका विवाह invalid है। तो तुर्की में जो उन्होंने विवाह किया था वो हम लोग समझते हैं कि वो क्यों invalid है। तो उनका मानना है कि उन्होंने तुर्की में जो विवाह किया था उसको वहाँ के नियम के मुताबिक नहीं किया था, मतलब ना वहाँ पे कुछ रजिस्ट्री कराई थी ना कुछ कराया था। तो अगर India के नियम के मुताबिक माना जाए तो दो धर्मों में जो विवाह होता है उस विवाह को Special Marriage Act के तहत रखा जाता है। मतलब दो धर्मों के जो लोग हैं वो विवाह कर सकते हैं बिना अपना धर्म परिवर्तन किए, उसी धर्म में रहकर वो विवाह कर सकते हैं। उसके लिए उन्हें कुछ डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ते हैं और रजिस्ट्रार के समक्ष जो है रजिस्ट्री करानी पड़ती है। तो ये कुछ रूल और रेगुलेशन, अ, Special Marriage Act के तहत हैं, लेकिन उन्होंने इसके तहत शादी नहीं की थी, इसलिए शादी invalid है। तो ये केस Nikhil ने, अ, सिविल कोर्ट में दायर किया है। आप देखिए सिविल कोर्ट के क्या अपडेट आते हैं, क्या नियम, क्या रूल्स और रेगुलेशन, क्या निर्णय आता है वो मैं आपको बताऊंगी। जो भी अपडेट इसके साथ आते रहेंगे मैं आपको अपडेट देती रहूंगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। मेरी नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो मेरी नेक्स्ट वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। Thanks for watching.